तो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे जैसे नजर आ रहा है, they are two so called very happy people, आपस में दोस्त भी रख रहे हैं आपस में आपको ये। तो इनफॉर्मल का मतलब ये नहीं होता जैसे मैंने FORMAL बताया था कि कोई दुकान उकान है, ऐसा कुछ नहीं है। एक ही ऑफिस होगा, एक ही BUSINESS होगा। When they are bound, when they are connected with some rules and regulations, so it is called as what? Formal organization. But अगर इनके बीच में कुछ भाईचारा पनप गया, then it is called as informal organization. Is that clear? जैसे मान लीजिए एक एक्टर है, एक एक्ट्रेस है, एक मूवी में दोनों को काम मिला, साइन किया उन्होंने, एक मूवी ऑर्गेनाइज की, ओके, और मूवी करते करते ही बीच में सोचा चलो मूवी के एंड तक शादी एक्चुअली में कर ही लें। तो जो मूवी में उनको काम मिला था that was their job basically, it is formal. और वहीं पे टाका भिड़ा और शादी हो गई, तो it becomes informal. Is that clear? सबको समझ में आ गया? चलिए, तो मान लीजिए बकरीद में प्रथा है इस्लाम धर्म में कुर्बानी देने की, बकरा कटवाने की। अब कोई सोच रहा है कि भाई बकरा पहले खरीदना पड़ेगा, फिर काटना पड़ेगा, कुछ पूजा पाठ करनी पड़ेगी वगैरह वगैरह, एक प्रोसीजर है। तो that is simply called as what? Formal. और उस दिन पर्टिकुलरली कोई इंसान बाहर चला गया, नहीं हो पाई उस दिन कुर्बानी उसके यहाँ, तो उसने दो दिन बाद सड़क से कोई देखा बकरा घूम रहा था, उसी को पकड़ के लाए, प्यार से समझाया उसको और वहीं कट्टर से काट दिया उसको, तो दैट बिकम्स व्हाट? इनफॉर्मल। तो मंगलवार को प्रथा है हिंदू धर्म में हनुमान मंदिर विजिट करने की, थर्सडे को लोग साईं मंदिर चले जाते हैं। तो if these are rules and regulation in the religion, we call it as formal. But किसी का कभी भी मन किया कि चलो आज खाना बनाने का मन नहीं है, आज मंदिर मस्जिद चर्च गुरुद्वारे कहीं चलते हैं, भंडारे में कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा खाने को, अब उसके लिए कोई टिकट तो खरीदना नहीं पड़ेगा, it is free for everybody, then it is called as what? Informal. तो जहाँ पे पर्सनल रिलेशंस को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे और रूल्स एंड रेगुलेशंस को इग्नोर किया जाए, that is known as informal organization. खोपड़े में बात गई तो ट्रैफिक सिग्नल पे रेड लाइट थी, आप रुक गए, ये FORMAL हो गया। बट आप थोड़ा चतुराई करके दाएँ बाएँ करके निकाल ली अपनी गाड़ी, देन इट बिकम्स इनफॉर्मल। और अगर लाइट को फॉलो करेंगे तो इट इज FORMAL। तो सबको FORMAL इनफॉर्मल में डिफरेंस समझ में आ गया? चलिए everybody write the heading children, informal organization, और ये दो लाइन की डेफिनेशन लिख लें, मीनिंग लिख लें बेसिकली। तो it is a complex network of not duty और authority and responsibility children, rather it is a network of social relationship. Is that clear? तो फेसबुक पे आपने अगर अपना एक अकाउंट बनाया तो वो FORMAL कनेक्टिविटी है, आपने ईमेल आईडी से लॉगिन किया वगैरह वगैरह, बट वहाँ पे आपने किसी के साथ भी कनेक्ट कर लिया, आप उसको पहले से नहीं जानते थे, अब आप जानने लग गए, then you are practicing what is known as creation of informal organization. So it doesn't fulfill the needs of organization first of all. First and foremost, it fulfills the need of society and human beings. तो आपने अपने घर में 10 लोगों को इनवाइट किया डिनर पे या लंच पे, तो दैट इज FORMAL. बट वो लोग अपने साथ एक दो लोग ऐसे ले आए जिनके बारे में आपको भी नहीं पता था कि वो आएँगे, then it is known as Informal organisation. Is that clear? तो ये मत समझिएगा कि दुकान हो है, ऑफिस है, इसका नाम FORMAL INFORMAL है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो फैमिली ने प्लान किया कि गर्मी की छुट्टियाँ हो गई हैं, चले चार धाम की यात्रा कर आए, that is known as FORMAL। But चार धाम की यात्रा करने के बाद तीन चार दिन घूमने का मन और कर गया, प्लानिंग थी नहीं, चले गए सब लोग कश्मीर घूमने के लिए, then it becomes what? INFORMAL। Train में रिजर्वेशन करवाया, अपनी सीट पे बैठे, FORMAL। किसी भी चलती गाड़ी पे स्टेप अप कर गए और टीटी आया, उससे पेनल्टी के साथ टिकट बनवा लिया आपने, तो now it becomes ना, टिकट बनवाना तो FORMAL होगा, बट उस ट्रेन में स्टेप इन करना विदाउट प्लान is INFORMAL। सबको ये बात समझ में आ गई। दो प्लेट छोला भटूरा आपने मंगवाया, जो क्वांटिटी मिली वो तो खाई खाई, तो FORMAL हो गई। आपने बाद में रिक्वेस्ट की और बोला थोड़ा से छोले और दे दो, थोड़ी सी चटनी और दे दो, वो रूल्स में तो आता नहीं है, then it is INFORMAL। Restaurant वाला चतुर था, समझ गया कि लोग इस तरह की हरकतें बहुत आजकल करने लग गए हैं, तो उसने बोला एक्स्ट्रा जब भी आप कुछ मांगेंगे तो हम उसका भी चार्ज आपसे लेंगे। तो उसने उस INFORMAL चीज को क्या बना दिया? FORMAL बना दिया। Is that understood well? सबको समझ में आ गया? तो झटपट डेफिनेशन लिख लें। चलिए, so like we had the features of informal organization, sorry FORMAL children, here we have the features of INFORMAL। सबसे पहला फीचर क्या है? It is created automatically. आपने ऑफिस ज्वाइन किया, आपने जॉब ज्वाइन किया, आपने बिजनेस सेटअप किया, so called there are certain rules and regulations जिससे आपका रिक्रूटमेंट हुआ था, बट वहाँ पे लोगों से जान पहचान हुई, तो बिना किसी so called proper rule and regulation के ही आपकी दोस्ती यारी हो गई। कभी कभी किसी का काम किया आपने, हेल्प कर दी उसकी, कभी किसी काम में किसी ने आपकी हेल्प कर दी। So it is automatically created without any purposeful efforts of the management. तो क्या मैनेजमेंट बोलता है चलो आपस में दोस्ती करो? मैनेजमेंट बोलता है भाई भाईचारे का एटीट्यूड रखो। मैनेजमेंट बोलता है थोड़ा सा सोशली एक्टिव हो जाओ। मैनेजमेंट कहता है जो दिमाग आपके पास है उसको काम पे लगाएँ जिसके लिए आपको एम्प्लॉय किया गया है। But in between people automatically become friends. उसके साथ रिश्ता इतना गहरा स्टैब्लिश हो जाता है कि हफ्ते में दो दिन आप अपने कोलीग के यहाँ डिनर पे जाते हैं, दो दिन आपका कोलीग आपके यहाँ डिनर पे आ जाता है। क्या ये बात मैनेजमेंट बोली थी? नो। तो डेलिबरेटली क्रिएटेड बाय मैनेजमेंट होगा तो क्या बोलेंगे इसको बच्चों? FORMAL। और ऑटोमेटिकली क्रिएटेड होगा without the efforts of management तो क्या बन गया? INFORMAL। तो पहला डिफरेंस आपको समझ में आ गया, that was deliberate, here it is not deliberate, not any purposeful activity was done. But बिना FORMAL ORGANIZATION के क्या INFORMAL हो सकता है? नो। अगर आपकी जॉब ही ना लगी होती, आपने कोई बिजनेस सेटअप किया ही ना होता, आपने कभी वहाँ पे एम्प्लॉइज को हायर किया ही ना होता, कभी रूल्स एंड रेगुलेशंस के अकॉर्डिंगली लोग वहाँ पे आते ही ना, तो कभी भी उनके बीच में पर्सनल रिलेशन किसी तरह का डेवलप ही ना होता। तो it is FORMAL ORGANIZATION giving rise to INFORMAL, और children it is INFORMAL ORGANIZATION giving rise to FORMAL। Simple, FORMAL giving rise to INFORMAL। तो यहाँ पे इस चीज को आप नोट डाउन भी कर लें।
It is formal organization that gives rise to informal organization. खोपड़े में बात गई चलो, खोपड़े में बात गई। तो suppose you have an exam और आपने उसके लिए बढ़िया से प्रिपेयर कर लिया और आप एग्जाम के लिए एकदम तैयार हैं, बट आपने देखा वहाँ पे सेंटर पे कुछ लोग चिट वगैरह बना के लाए थे। अगर एग्जाम ही ना होता क्या ये चिट वगैरह की प्रथा चालू होती? नो। तो एग्जाम का टाइम टेबल, एग्जाम का शेड्यूल, एग्जाम का सिलेबस, सब कुछ आपको पहले से दे दिया गया था। तो it is a part of which type of organisation children? Formal. But जो लोग चिट विट बना के ले आए, what is that? Informal. Had there been no exam scheduled और प्रपोज्ड, क्या लोग चिट बनाते? नहीं बनाते। Is that understood? तो अगर एग्जाम में कोई बच्चा नकल करते हुए पकड़ा जाए चिट से, तो आप टीचर आपको पूछेगा what is doing, what she is doing, तो कहिएगा मैडम ये FORMAL में इनफॉर्मल कर रहा है। समझ में आई बात? Do it quickly children. So अगर आप रिलायंस फ्रेश से सब्जी खरीदने जा रहे हैं तो it is which type of organisation children? Formal. सबके लिए प्राइस वगैरह सेम है। बट मोहल्ले में ठेले वाला आ रहा है, सो कॉल्ड आवाज लगा रहा है जाहिलों गवारों की तरह, तो it becomes what children? Informal. समझ में आ गया? समझ में आ गया? But eating for human body is basically formal, is formal. But कुछ लोग इतना खाते हैं और ऐसे हबशियों जाहिलों की तरह खाते हैं, कोई मैनर्स ही नहीं है खाने के, आधा खाना खा रहे हैं आधा गिरा रहे हैं, तो it becomes informal. वो बिन बुलाए मेहमान शब्द आपने सुना होगा, बुलाया नहीं था बट नालायक चले आए, तो कौन सा हुआ चिल्ड्रन ये? Informal organisation. समझ में आ गया? कभी कभी हो सकता है कि एक्स बैंक्वेट में शादी ब्याह में जाना था, आप गलती से वाई में चले गए, तो जो आपको एक्स बैंक्वेट में जाना था that was FORMAL, नहीं जाना था वाई में, गलती से चले गए, बाद में देखा कोई रिश्तेदार मिल ही नहीं रहा है, अभी सिर्फ स्टार्टर्स खाना ही चालू किया था आपने, आप वहाँ से कट लिए वापस, तो it is informal. Logic समझ में आया कि नहीं? नहीं समझे? मूवी का टिकट खरीदा पीवीआर का, ऑडी टू में आपको बैठना था, गलती से आप फोर में बैठ गए, मूवी स्टार्ट हुई, किसी ने आपको आगे उठाया, भैया ऑटो हमारी सीट है, फिर आपने चेक किया आप तो गलत ऑडी में बैठ गए हैं, तो जहाँ बैठना था that was FORMAL और गलत जगह चले गए वो इनफॉर्मल। समझे इस बात को? Clearly understood? घर से प्लान बना के गए थे, व्हीकल में पेट्रोल फिल करवाना है, तो it is FORMAL. सोचा अब आए चलो लगे हवा भी चेक करवाई ले व्हीकल में एक बार, तो that is informal. समझ बात को? Do not allow any fixed path. FORMAL में फिक्स्ड पाथ होती है, यहाँ पे जुगाड़ पानी से जैसे काम बनता बाढ़ में जाए जनता, अपना काम आपको निकालना है। Employees behaviour is based on what children? Convenience, and there is no structure like scalar chain children.
तो all the differences are well understood by all children. तो आपको FORMAL में स्ट्रक्चर मिलेगा स्केलर चेन का, बट यहाँ पे आपको किसी भी तरह का स्केलर चेन का सो कॉल्ड स्ट्रक्चर मिलेगा ही नहीं। तो आप यहाँ लिख सकते हैं अनलाइक स्केलर चेन और कॉमा लगा के लिख दीजिए mostly dependent on gangplanks. Be quick to this. Let's continue further children with the merits. ज्यादा तेज काम कब होगा बच्चों? जब रूल्स एंड रेगुलेशंस बहुत स्ट्रिक्ट होंगे या जब लोग आपस में एक दूसरे के साथ ज्यादा अटैच होंगे। जब लोग अटैच होंगे तो INFORMAL ORGANIZATION फास्ट काम करता है, यहाँ पे कोई भी प्रोसीजरल डिले नाम की चीज नहीं होती। If an employee in the office gets absent, जो उसका कुलीग होगा वो उसके काम को अंजाम दे देगा, ताकि ओवरऑल ORGANIZATION लैक ना करे अपने स्पीड ऑफ वर्क में। So it is highly flexible because it is not based on rules. The needs are based on social activities rather the rules which are framed by the management. और काम जल्दी होगा, टाइमली फीडबैक मिलेगा, हमको एम्प्लॉय का वेट नहीं करना कि अगर वो नहीं आया तो काम बाद में होगा या रिस्पॉन्स टाइम डिले हो जाएगा, अनलाइक दैट चिल्ड्रन। तो अगर आप किसी बैंक में जाएँ और आप बोलें कि भाई हमको सो एंड सो वर्क करवाना है, तो आपको एक एम्प्लॉय बोले भाई today that particular employee is absent, आप कल आ जाइए, वो कल आ जाएँगे तो आपका काम हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, FORMAL। ये ऐसा जनरली सरकारी बैंकों में होता है, लाइक आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया चले जाइए, कैनरा बैंक चले जाइए, पंजाब नेशनल बैंक चले जाइए, ये काफी ऐसे बैंक्स इंडिया में हैं। अगर आपको वहाँ अकाउंट क्लोज करवाना है तो उसके लिए भी जुगाड़ चाहिए आपको, क्योंकि जल्दी आपका अकाउंट क्लोज करेंगे नहीं और आपको टरकाएँगे, कल आओ, परसों आओ, नरसों आओ। कौन सा ORGANIZATION हो गया, FORMAL ORGANIZATION। Is that clear? But अगर कोई दूसरा एम्प्लॉय वहाँ पे आपकी हेल्प कर दे आपकी मजबूरी को देखते हुए, then it becomes what, INFORMAL ORGANIZATION। समझ में आ गया? तो please copy all these four points. तो ईयर्स अगो एक बार मेरे साथ ऐसा हो चुका है, there was an account in Punjab National Bank और उसको क्लोज करवाना था, तो आई वेंट देयर, काफी दूर अकाउंट था एट माई इन-लॉज प्लेस। तो मैंने उनको बोला भाई अकाउंट क्लोज कर दीजिए। अब पहले तो आना कानी, उनको लगा कस्टमर भाग रहा है, उसको भागने मत दो। फिर कह रहे हैं सर वो क्लोजिंग का टाइम चल रहा है, हम बहुत बिजी हैं। मैंने क्या बिजी हो, काम तो सारा कंप्यूटर में करना है, एक बटन दबाओगे सारा काम झट से कंप्लीट हो जाएगा। तो कह रहे नहीं अभी नहीं, अभी तीन दिन बाद आइएगा। तो मैंने कहा sir I come from a very far off place, मेरे लिए बार बार आना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है डॉन को पकड़ना। तो कह रहा हम क्या करें, हमारे बहुत काम, आप जाइए यहाँ से। Then a lady was sitting next to that table, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, थोड़ी पढ़ी लिखी लग रही थी मेरे को, कि सर आप पंद्रह मिनट वेट करिए, आई डू द नीडफुल। उसने मेरी पासबुक ली He said sir इसके साथ एक चेकबुक मिली होगी। तो मैंने कहा मैडम चेकबुक तो घर की सफाई हो रही थी, पेंटिंग में कहीं हो गई, this is the ATM card, आप इसको वापस ले लीजिए। तो उन्होंने बोला आप बस एक एप्लीकेशन लिख दीजिए कि chequebook has been lost and all the cheques were used. वो जमाना ऐसा था जब चेक्स का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं होता था। Is that clear? बस ये होता था कि आप लिख के दे देंगे तो मान लिया जाएगा। तो उसने मेरा काम आधे घंटे के अंदर कंप्लीट कर दिया। He said कि सर आपके अट्ठारह उन्नीस सौ रुपए अकाउंट में बचे हैं, ये आप कैश काउंटर में जाके ले लीजिए। तो जो पहले वाला एम्प्लॉय था वो इनफॉर्मली बिहेव कर रहा था and she behaved it formally. Is that understood और नॉट? तो बैंकिंग रूल्स में कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ कि आप अगर 28 मार्च को 27 मार्च को बैंक जाएँगे तो बैंक ऑफिसर डिनाई कर सकता है आपका काम, ऐसा कुछ भी नहीं है। बट होते दलिद्दर टाइप के हैं इसलिए ये डिनाई कर देते हैं। समझ में आ गई बात कि नहीं आई? पक्का? चलिए, रिटन ऑल पॉइंट्स सबने लिख लिया? प्रियंका जी, क्रिश जी लिख लिया, अनुष्का जी, संचिता जी लिख लिया सारे points?
Yes sir.
Yes, sir.
Sir.
So information travels very fast. Sir कितना फास्ट? स्पीड ऑफ लाइट से भी फास्ट चल रहे हैं। एंड यहाँ पे किसी भी तरह का कोई प्रोसीजरल बैरियर या लैंग्वेज बैरियर नहीं मिलेगा। It is very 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 flexible children. Formal organisation में फ्लेक्सिबिलिटी नाम की कोई भी चीज नहीं थी, बट यहाँ पे आपको बढ़िया प्रॉपर फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी, आपको यहाँ पे वेट नहीं करना पड़ेगा। तो आप किसी भी ऑफिस में जाएँ, अगर एम्प्लॉय एब्सेंट है, दूसरा एम्प्लॉय आपका काम कर दे, तो समझ लीजिए you are into which type of organisation children, informal organisation. But टरकाया जाए, झिलाया जाए आपको, तो आप आरटीओ ऑफिस जाइए और आपको लाइसेंस बनवाना है, बड़ा लंबा प्रोसीजर है, बड़ा नाटक है, तो देयर आर प्राइवेट एजेंट्स जो आपकी हेल्प कर देते हैं चिल्ड्रन। वो नौकर नहीं है आरटीओ के, उनका अपना काम है भाई, उनको पता है कि एग्जैक्टली किस काउंटर पे जाके क्या बात कैसे करनी है, कैसे ऑनलाइन पोर्टल पे आपके ड्राइविंग टेस्ट का रजिस्ट्रेशन होगा, एवरीथिंग चिल्ड्रन। सो एजेंट्स की वजह से the work of the person becomes very easy. तो एजेंट्स की वजह से काम इनफॉर्मल हो गया, else it is all formal. समझ गए? Copy these two points. The next advantage is, children, it is based on social feedback, sorry, social needs and not the needs of the organization. तो ORGANIZATION में तो हम काम कर ही रहे हैं, बट अगर मेरा कोई काम पेंडिंग है तो my colleague can help me, colleague का कोई काम पेंडिंग है तो I can help. तो आपके घर में रूल है, जो बर्तन मांजने आ रही है वो बर्तन ही धुलेगी, वो कपड़े का काम नहीं करेगी। But if on a particular day the washer women of the washerman gets absent, तो बर्तन वाले ने कहा लाइए, मम्मी से बोला भाभी जी हम ही आपके कपड़े भी धुल देते हैं। तो she is doing which type of activity children, formal और इनफॉर्मल? तो ये इनफॉर्मल ORGANIZATION हो गया। बट सब अपने काम से मतलब रखें, किसी को कोई मतलब नहीं हो तो वो फॉर्मल होगा। तो जब सोशल नीड्स पे ऑफिसर्स चलते हैं, हम दूसरे की हेल्प कर देते हैं, तो हर एम्प्लॉय को लगता है that I am an important part. और हाँ, यहाँ पे एम्प्लॉयर भी आपका ये नहीं बोलेगा कि तुम्हारा काम नहीं है, तुम उसको क्यों कर रहे हो, क्योंकि भाई उसको भी पूरे काम करवाने से मतलब है। तो manager is interested in knowing कि भाई काम पूरा कंप्लीट होना चाहिए, अगर एक्स एब्सेंट है तो वाई उसका काम कर सकता है।
Then only Mister X will feel कि भाई लोग मेरी चिंता ORGANISATION में कर रहे हैं। किसी इंप्लॉय की तबीयत ज्यादा खराब हो गई, वो अस्पताल में जमा हो गया, जमा हो गया मतलब एडमिट हो गया। अब क्या रूल बुक में कहीं लिखा है कि ऑफिस के लोग उसको देखने जाएँगे? क्या रूल बुक में कहीं लिखा है कि जो ऑफिस के सीनियर मोस्ट पर्सन होंगे वो विजिट करेंगे? No, but as a matter of social needs, as a matter of so called personal behaviour, वो उसको हॉस्पिटल में जाके मीटअप कर सकते हैं। Then it is again called as informal children. Prescribed line of communication, scalar chain follow नहीं होता, क्या फॉलो होता है यहाँ पे चिल्ड्रन? गैंग प्लैंक। तो gang plank is an informal channel. तो आपसे पूछ सकते हैं which of the following are formal और INFORMAL चैनल्स। तो याद रखिएगा स्केलर चेन आता है FORMAL चैनल में चिल्ड्रन, और गैंग प्लैंक किसमें आएगा? INFORMAL चैनल में आएगा। What are the disadvantages? सबसे पहला डिसएडवांटेज है कि भाई जो लोग इनफॉर्मली काम नहीं कर पाते, जो थोड़े मतलबी टाइप के होते हैं, जो थोड़े श्रूड टाइप के होते हैं, जो सो कॉल्ड रूल्स पे बड़ा विश्वास करते हैं, they will always be opposing those जो जुगाड़ पानी से अपना काम कर लेते हैं या दूसरे की हेल्प कर देते हैं। ये ग्रुपिज्म को बढ़ावा देता है, इंडिविजुअल रूल्स के अकॉर्डिंगली ORGANISATION में काम नहीं होता, एंड इससे अफवाहें ज्यादा फैलती हैं और सही न्यूज जो नोटिस में लिखी है वो कम फैलेगी। लोग अपनी बातें भी उसमें बढ़ा चढ़ा के दे देंगे। समझ में आ गया? बोलेंगे उप्स, अब समझ में आ गया सर, खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। तो जैसे ऑफिस में कभी-कभी गुटबाजी हो रही है, तो मान लीजिए आप स्कूल में पढ़ रहे हैं और क्लास में कुछ बच्चों ने अपना ग्रुप अलग से बना लिया, वो किसी से बातचीत नहीं करते हैं, आपने शराब भी दे दिया, सारे के सारे टॉप कर गए, अपने माँ बाप का साथ छोड़ के बाहर चले गए पढ़ाई लिखाई करने, बुढ़ापे की लाठी खत्म हो गई उनके पेरेंट्स की। तो ये क्या हो रहा है? प्रमोट्स ग्रुपिज्म, प्रमोट्स ग्रुपिज्म। समझ में आ गया? तो स्कूल में सब बच्चे अपना अपना टिफिन लेके आते हैं और लंच ब्रेक में रिसेस में खाना खा लेते हैं, और मेजोरिटी बच्चों की आदत है कि वो दूसरे के साथ अपना टिफिन शेयर भी करते हैं। तो it is called as what? Informal. समझ में आ गया? जिनको ये काम अच्छा नहीं लगता वो कहेंगे भुक्कड़ कहीं के लगता है अपने घर से खाना नहीं लेके आए हैं। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? तो अपना टिफिन खाना इज FORMAL और दूसरे के टिफिन में मुँह मारना इज INFORMAL. सब समझ गए इस बातों को? चलिए कॉपी कर लीजिए all three points. So management may not be successful in implementing changes. Why? क्योंकि जब भी चेंज आता है मैनेजमेंट में children, people have the habit to resist it. Why resist it? Because उनको लगता है भाई नया काम है, अगर हम नहीं सीख पाए, हमारी एफिशिएंसी थोड़ी सी डिटीरियोरेट हो गई, तो हो सकता है हमारा एम्प्लॉयर हमको जॉब से किक आउट कर दे। तो हमेशा वो धरना प्रदर्शन और हड़ताल वगैरह में चले जाते हैं। तो ये जो हड़ताल और धरना प्रदर्शन है children, can this be called as FORMAL?
No, it is called as informal. और ये बात लोगों को पता होनी चाहिए। If employee goes on strike children, उसकी प्रैक्टिकली उस दिन की सैलरी काट ली जाती है। और अगर सर छुट्टियाँ बची हैं तो कोई मतलब नहीं है, काट ली जाती है। And there are some profession जिनमें स्ट्राइक पे जाना इज अ क्रिमिनल ऑफेंस। जैसे सर पुलिस वाले कभी स्ट्राइक पे नहीं जा सकते। कभी आपने सुना है पुलिस की स्ट्राइक हो गई? वकीलों की तो आए दिन होती रहती है, समझ में आ गया। डॉक्टरों की भी हो जाती है, अगर लड़ाई झगड़ा हो गया, कोई पेशेंट मर गया, उसके मरीज क्या सोचते हैं कि डॉक्टर ने जानबूझ के उसको मार दिया। क्या डॉक्टर के पास इतना टाइम है? और अगर उसको जानबूझ के ही मारना होता तो he could have become a supari killer. नहीं समझे? वो सुपारी किलर बन जाता कि भाई मारने का ठेका मिलेगा, पैसा ही मिलेगा। तो कोई भी डॉक्टर जानबूझ के किसी पेशेंट को नहीं मारता है। Is that clear? हाँ, मेडिकल नेग्लिजेंस हो सकता है कभी कभी, बट वो भी अगेन अटेम्प्टेड नहीं होता है, डेलिबरेट नहीं होता है, वो इनह्यूमन नहीं होता है चिल्ड्रन, वो बाई चांस का बात है बेसिकली। जब डॉक्टर बोलता है कसरत करो, तेल घी वाला खाना कम खाओ, कोई नहीं मानेगा। दनादन पकौड़ी कचौड़ी खाएँगे, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा, हार्ट की ब्लॉकेज हो जाएगी। जब फाइनली निपटने की कगार पे आएगा, लाके अस्पताल में जमा कर जाएँगे अपने मरीज को। समझ में आ गई? और फिर डॉक्टर कह रहा है I am sorry, हम बचाने में नाकामयाब रहे। समझ में आ गई बात? तो यहाँ पे डॉक्टर is not a supari killer basically. Is that clear? तो यहाँ पे अपोज की जाती हैं चीजें। तो जो लोग हॉस्पिटल में अपने पेशेंट्स को एडमिट करवाते हैं, ये FORMAL हो गया, बट उसके बाद हॉस्पिटल ही तोड़ देते हैं अगर मर गया, तो इसे क्या बोल देंगे बच्चों? INFORMAL। बात समझ में आ गई? तो इसीलिए मैनेजमेंट में जब भी कोई नया सिस्टम आता है, ऑफिस में कोई भी नया रूल आता है, मान लीजिए अभी तक वर्क मैनुअल हो रहा था and now it is going to be computerised, तो एम्प्लॉय रेजिस्ट करेगा क्योंकि उसको पता है कि मेरे को कंप्यूटर चलाना आता नहीं है। If my output went down, if my output falls, तो हो सकता है कि मेरे को जॉब से बाहर कर दिया जाए। तो what he will do, he will always oppose this system. जैसे स्कूलों में इंडिया में आज से पंद्रह साल पहले जब ये स्मार्ट बोर्ड सिस्टम और ये सब टेक्नोलॉजी आई, तो काफी टीचर्स ने इसको अपोज किया। क्यों अपोज किया? Because they were not sure कि वो इस टेक्निक से अच्छी तरीके से बच्चों को पढ़ा पाएँगे या नहीं पढ़ा पाएँगे। बट जब उनको ट्रेनिंग दे दी गई, वो कंप्यूटर सेवी बन गए, अब उनको इसी सिस्टम से पढ़ाना बहुत अच्छा लगने लग गया। Is that understood? तो supposingly you go to school, teacher आपको पढ़ा रहे हैं, बट टीचर का कोई इंटरेस्ट था, उन्होंने कोई एक बढ़िया सा क्वेश्चन बैंक क्रिएट किया और आपको प्रोवाइड कर दिया। By school system it was not to be done, but teacher did it as a part of help to the students. तो आप इसे भी क्या बोलेंगे चिल्ड्रन? INFORMAL बोलेंगे आप इसको। समझ गए इस बात को? प्रमोट्स ग्रुप चिल्ड्रन, तो यहाँ पे गुटबाजी ज्यादा हो जाएगी, ग्रुपिज्म ज्यादा होगा, और ये ग्रुपिज्म कभी-कभी हार्मफुल हो सकता है और कभी-कभी ये ORGANIZATION के फायदे की भी बात कर सकता है। सर कैसे?
टेक एन एग्जाम्पल की ट्रेड यूनियन फॉर्म हो गई है। ट्रेड यूनियन बनाना FORMAL है, ट्रेड यूनियन बनाना अलाउड है। जो भी एम्प्लॉयज किसी भी एम्प्लॉयमेंट में काम कर रहे हैं वो अपनी ट्रेड यूनियन अपना ग्रुप बना सकते हैं और उसको रजिस्टर भी करा सकते हैं। और अगर कल को कोई भी एम्प्लॉयर किसी एम्प्लॉय को अनड्यू परेशान कर रहा है बच्चों, तो they can raise a collective voice. But अगर एम्प्लॉयर टाइम पे सैलरी बढ़ा रहा है, इंसेंटिव दे रहा है, अपनी फाइनेंशियल पोजीशन के अकॉर्डिंगली अपने एम्प्लॉयज को पे कर रहा है चिल्ड्रन, तब भी एम्प्लॉयज का नाटक नहीं खत्म हो रहा and they are going on strike for getting their illegitimate and undue demands to be approved. In that case ये मैनेजमेंट के लिए गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पे group promotion is acting as a demerit and this is basically harmful because it is against the organizational interest. तो आप यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हैं how it is harmful. If employees for the purpose of fulfillment of their undue या इलेजिटिमेट डिमांड्स लिख दीजिए, गो ऑन स्ट्राइक। तो यहाँ पे जो INFORMAL ORGANIZATION है ये गलत हो गया, ये डीमेरिट है इसका, लिख लें लोग। And the next one is spread rumors. The information that is to be given to everybody is generally given in the office through what children? Notices. But अगर नोटिस नहीं है नोटिस बोर्ड पे और आपस में ही लोग एक दूसरे को मैसेज दे रहे हैं चिल्ड्रन, तो कम्युनिकेशन तो फास्ट होगा, बट मैनी अ टाइम हो सकता है जो कम्युनिकेट नहीं करना था वो कम्युनिकेट हो गया और जो कर दिया कम्युनिकेट वो एक्चुअली करना ही नहीं था। And this may hamper the reputation of the rules that are framed by the organization's management to be followed in the general course of conduct of the so-called business children. तो अर्जी फर्जी चीजें बताना, अलतू फालतू बात करना इज र्यूमर्स चिल्ड्रन, गलत चीजें उड़ा देना। एम्प्लॉयर ने बोला कि टेन परसेंट सैलरी बढ़ेगी, बट टेन से शाम तक बात होते होते वो पता नहीं कहाँ तक पंद्रह परसेंट पहुँच गई, और कल को सैलरी बढ़ी सिर्फ ten percent, a group of employees got annoyed and said कि भाई बात तो पंद्रह की हुई थी, टेन क्यों बढ़ी? तो एम्प्लॉयर सेज कि भाई मैंने तो किसी को पंद्रह बोला ही नहीं था, तो ये र्यूमर फैल गया था। समझ में आ गई बात? तो मोहल्ले में ढेर सारी आंटी लोग ने किटी पार्टी ज्वाइन कर ली। रूल है जिस दिन किटी पार्टी होगी सब लोग किसी घर में या रेस्टोरेंट में असेंबल होंगे, पेमेंट करेंगे, जो भी करना है, खाए पिएंगे और घर चले जाएँगे। तो ये बातें पहले से फिक्स हैं। तो it is what FORMAL, is that clear? हर एक पर्टिकुलर डे पे किसी के यहाँ सत्यनारायण की कथा हो रही है, किसी के यहाँ मान लीजिए सुंदरकांड हो रहा है, तो ये सबको पता और सबको असेंबल होना है। व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है सब आंटी लोग का। So this is what children, FORMAL. बट ऐसे ही दो चार लोग पार्क में टहलने आए, टहल के थक गए, अब उनको आपस में बात करने का मौका मिला तो वो बातचीत करने लग गए। This is what children, informal organisation. नहीं समझे बात को? खोपड़े में बात गई। तो मोहल्ले की आंटी जी लोग जो पंचायत करती हैं, जो पंचौरा करती हैं आपस में, that is FORMAL और INFORMAL children? It is INFORMAL. समझ गए इस बात को? झटपट लिख लें बच्चों, झटपट लिख लें। सो FORMAL वर्सेस INFORMAL लिख दीजिए हेडिंग कॉपी में। अब ये मत सोचिएगा कोट पहन के चले गए ऑफिस तो FORMAL हो गए, और निक्कर टी शर्ट पजामा पहन के चले गए तो INFORMAL। टाइम पे ऑफिस पहुँचे, अटेंडेंस लगा दिया तो FORMAL। हमेशा लेट पहुँच रहे हैं या पंद्रह दिन से ऑफिस ही नहीं आए, पता लगा सीआईडी एजेंट हैं, तो ये INFORMAL हो गया। ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो जो लोग रॉ में होते हैं, रॉ का नाम तो सुना ही होगा children, research and analysis wing, जो हमारा मिलिट्री डिफेंस का इंटेलिजेंस है। तो अगर यहाँ पे कोई जमादार है इस ऑफिस में, सबको गा गा के बता रहा है मैं रॉ में काम करता हूँ, क्या काम करता हूँ ये नहीं बता रहा किसी को, तो इट इज FORMAL। बट जो सीक्रेट एजेंट्स होते हैं रॉ के, क्या वो बताते हैं हम क्या काम करते हैं? वो ये बोलते हैं कि भाई हम आरटीओ ऑफिस में क्लर्क हैं, हम बैंक में मैनेजर हैं, बट काम एक्चुअली क्या कर रहे हैं वो लोग? रॉ के सीक्रेट एजेंट हैं। तो रॉ के सीक्रेट एजेंट हैं फॉर्मली, बट लोगों को बता नहीं रहे, और बता रहे हैं हम बैंक में मैनेजर हैं, हम आरटीओ ऑफिस में क्लर्क हैं, तो they are telling the thing formally. तो जो है वो बता नहीं रहे हैं, और जो नहीं है वो सबको बता रहे हैं। इज दैट क्लियर? तो बैंक में मैनेजर हैं, लोगों को ये पता है, FORMAL हो गया, बट प्रैक्टिकली वो क्या है? रॉ के एजेंट है, ये INFORMAL हो गया। इज दैट अंडरस्टूड और नॉट? नहीं समझे बात को? तो दो हेडिंग लिख लें, पेज को सेंटर फोल्ड कर लें, लेफ्ट में लिखें FORMAL ORGANISATION और राइट में लिखें INFORMAL children. So let's understand children. सबसे पहले मीनिंग, डेलिबरेटली प्लान्ड होगा तो it is FORMAL, and when it is not deliberately planned, automatically created a relationship by the so-called social interaction in the office is called as what children? Is called as what children? Informal. Is that clear? तो आपके घर में मेड आ रही है, कुछ हाउस हेल्प आ रहे हैं लोग, तो इट इज FORMAL। कभी-कभी वो अपने बच्चों को ले आए और आपने उनको थोड़ा सा बेसिक एबीसीडी, कोई पोएट्री, कोई मैथ्स किसके लिए सब सिखा दी, तो it is what children? FORMAL. But when the so-called maid or house helps children study in a particular school children, then it is also called as FORMAL. समझ में आ गया? तो बस ये हमेशा याद रखना है, स्टार्ट हुए थे FORMAL से और रिश्ता कन्वर्ट होते होते क्या बन गया? INFORMAL। तो मान लीजिए कि भाई after doing job for ten years आपके घर में कोई फंक्शन है, तो आपने अपने ऑफिस के भी ढेर सारे कोलीग्स को बुला लिया। क्या आपकी ड्यूटी थी उनको बुलाना? क्या रूल बुक में कहीं लिखा था? नो। तो all your guests which constitute your family members, they are suppose to come, तो ये क्या हो गया? FORMAL। Your relatives they are suppose to come, तो ये क्या हो गया? FORMAL। बट जो आपके ऑफिस स्टाफ वाले हैं वो बन गए रिश्तेदार, बट एक्चुअली उनके साथ आपका कोई ऐसा रिश्ता ब्लड रिलेशन कजन्स का था ही नहीं, तो उनका वहाँ पे आना इज INFORMAL।
ओके, समझ में आ गया? तो बेस्टेस्ट एग्जाम्पल could be, एक पत्ते में पाँच पानी पूरी होती है, आपने वो तो खाई ली, फिर आप चाट वाले से बेकारी की तरह बोले जरा एक पीस चटनी में और खिला दो, वो उसका बेचारा पैसा भी नहीं ले रहा है। बट जब आपकी रेगुलर हरकत हो गई तो उसने एनालिसिस किया और रेट ही बढ़ा दिया, दस की चार पानी पूरी देने की बजाय पंद्रह की छह कर दी उसने, बट आप फिर सात मांगने लग गए, तो वो FORMAL कर रहा है और आप इनफॉर्मलाइज करते जा रहे हैं। Is that clear? तो जिस पार्टी की मेजोरिटी होगी भाई सरकार तो उसी की बनेगी। ये हमारे इलेक्शन के रूल्स भी हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा भी है, तो ये क्या हो गया? FORMAL. समझ आ गया? अब मेजोरिटी के लिए सपोज इंडिया में 543 का आधा 273 सीट चाहिए। सर 273 कहाँ होता है? आधा तो 272.5 होता है। तो एक ऐसा मिनिस्टर चाहिए जो आधे दिमाग का हो, तो 273 चाहिए। तो बीजेपी को मान लीजिए 240 सीट मिल गई, कांग्रेस को लेटर से इंडी गठबंधन जो था उनको 220 मिल गई। अब सब जुगाड़ पानी सेटिंग में लगेंगे, मेरी सरकार बन जाए मेरी बन जाए। तो दूसरे लोगों से बाद में बात की गई, पहले कोई ऐसा इरादा था ही नहीं, तो it is what INFORMAL। दूसरी पार्टीज कह रही चलो कोई बात नहीं, हमारी भी इंपॉर्टेंस रहेगी, कम से कम हमारी सीट 15 ही है, बट हम जिसकी तरफ चले जाएँगे उसकी सरकार बन जाएगी। तो हो सकता है उनको ये लग रहा है कि 15 सीट वाली जो पार्टी है उसमें से कम से कम दो लोग को मिनिस्ट्री मिल जाए, और जिनकी 250 सीट आई है वहाँ पे हो सकता है 10 ही लोग को मिनिस्ट्री मिले। तो प्रोपोर्शनेटली एडवांटेज किसको होता है, छोटी पार्टी को कि बड़ी पार्टी को? छोटी पार्टी को। बड़ी में 220 सीट जिस पार्टी के पास आए उसके हो सकता है 4 ही मिनिस्टर बने, पर जिसके पास 12 सीट आ गई हो सकता है उसके 2 बन जाए। अभी इलेक्शन में केरला के सो कॉल्ड बीजेपी कैंडिडेट को मिनिस्टर बना दिया गया, उसने रिजेक्ट कर दी मिनिस्टरशिप। आज शपथ ली, कल बोला मेरे को मिनिस्टर नहीं बनना। पूछा गया क्यों? कह रहा मैंने बहुत फिल्म वगैरह साइन की हुई है, मेरे को उसमें जाना है। समझ में आ गया। अब वो शायद मिनिस्टर सिर्फ इसीलिए बना होगा ताकि वहाँ की फिल्म इंडस्ट्री को केरला की थोड़ा सा डोमिनेट कर पाए और मूवीज में हमेशा काम मिलता रहे। तो वो पैसे में ज्यादा इंटरेस्टेड है, पोर्टफोलियो में इंटरेस्टेड है ही नहीं। तो फॉर्मली उसे काम दिया गया, मिनिस्टर बन जाइए आप, बट इनफॉर्मली वो काम क्या करना चाहता है मूवीज में। वो कह रहा है नहीं मेरा FORMAL काम तो एक्टर का ही है, विलन का ही है, मैं मूवी में ही काम करता हूँ। ये तो लोगों ने बोला मोहल्ले में तुम इलेक्शन लड़ जाओ हम जीत गए, तो वो काम उसको इनफॉर्मल लग रहा है। Is that understood well children? तो नेताजी को हर महीने सैलरी मिलती है, अगर आपके पास कोई पोर्टफोलियो है तो भाई बेनिफिट्स और ज्यादा आपको मिलेंगे। ये सब कागज पत्री में लिखा हुआ है, it is FORMAL। But कुछ नेता लोग आपने सुना होगा घूस वूस भी लेते होंगे। सर ये कौन नेता घूस लेता है? ये तो बॉलीवुड की मूवीज आपको दिखा देंगी। तो दैट घूस लेना, ब्राइब लेना is what children INFORMAL। जितना पढ़ के गए थे, लिख रहे थे प्रॉपरली क्वेश्चन पेपर में FORMAL, और जो बगल वाले से आउटसोर्स कर लिया वो इनफॉर्मल हो गया। Is that clear? Is that clear? तो बगल वाली आंटी के यहाँ चले गए, बोले थोड़ी सी दही दे दीजिए, हमको घर में दही जमानी है। It is INFORMAL। But पूरे मोहल्ले में बात फैल गई कि मिस्टर एक्स हमेशा हर घर में जाके यही काम करते हैं, तो सबने दही देने से मना कर दिया, रूल बना दिया, it is FORMAL। समझ गए बच्चों?
Purpose, organisation के गोल्स अचीव हो जाएं, ये FORMAL ORGANISATION का पर्पस है। सोसाइटी में अपने रिलेशंस स्ट्रांग हो, this is the goal of informal organisation. समझे इस बात को? समझे इस बात को? तो ऑफिस आगे बढ़े, ORGANISATION आगे बढ़े, FORMAL, लोगों का रिलेशन आगे बढ़े, it is informal. तो आप स्कूल में एडमिट हुए थे प्रोसीजर के थ्रू, एप्लीकेशन फॉर्म हुआ, सबमिट, रजिस्ट्रेशन का, फिर आपका टेस्ट हुआ, पेरेंट्स इंटरव्यू वगैरह वगैरह वगैरह। तो it is what children, FORMAL. But ढेर सारे दोस्त यार आपके बन गए पिछले 10-12 साल में स्कूल में। Was that FORMAL also? No, it is informal. Logic समझ में आया? अलग अलग जगह से लोगों को इकट्ठा किया आपने। वो अजय देवगन जी की मूवी देखी होगी, ग्राउंड, अरे मैदान, जो फुटबॉल के ऊपर बेस्ड है बेसिकली। तो फेडरेशन का क्रिएशन, फुटबॉल फेडरेशन का is FORMAL, but personal effort लेकर उसमें दिखाया गया कि वो इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में ट्रैवल किया और फुटबॉलर्स को इकट्ठा करके लाए। This personal effort is informal. फिर उनको टीम बना के इंडिया की तरफ से खेलने के लिए बाहर भेजा गया, then again it becomes FORMAL. और गेम जिताने के लिए सब एक दूसरे के लिए हेल्प कर रहे हैं, सही तरीके से बॉल को पास कर रहे हैं। ये सिखाया नहीं गया, ये कहीं रूल लिखा नहीं गया। It is what children, informal. तो बिना INFORMAL और FORMAL के ORGANISATION चल ही नहीं सकता। Primary is FORMAL, secondary is informal. Office का, BUSINESS का, जॉब का, मैनेजमेंट का क्रिएशन FORMAL है, बट ज्यादा से ज्यादा एक्टिविटीज जो प्रोपेल करती हैं ORGANISATION को चिल्ड्रन जुगाड़ पानी से, it is informal basically. Copy everybody? Predictable, कौन क्या काम करेगा, who is suppose to do what, ये FORMAL में डिफाइंड होता है, बट INFORMAL में ऐसा कुछ डेफिनेशन होता है चिल्ड्रन? नो। अजीत डोभाल जी का नाम आपने सुना होगा, national security adviser to the prime minister of India children. काफी साल वो पाकिस्तान में एज एन एजेंट बन के रहे और किसी को कानों कान, आंखों आंख, मुंहों मुंह खबर लगी ही नहीं। So what he was appointed for is FORMAL, समझ में क्या? But the way of working for these spy agents children, it is called as what? Informal. अब आप कहेंगे सर आपको कैसे पता ये सो कॉल्ड स्पाई की तरह थे? अरे यूट्यूब में कितनी इनकी टॉक शोज और पॉडकास्ट हैं जिसमें पूछा जाता है, बताते भी हैं। सर अब क्यों नहीं जाते वहां पे? अब भाई सीक्रेट एजेंट खुल चुके हैं, अब वहां जाएंगे तो परमानेंटली सीक्रेट हो जाएंगे वो। Is that understood? समझ गए सब लोग FORMAL INFORMAL? तो ये तो कोई नहीं सोचता कि महिंद्रा वाले FORMAL हो गए और पप्पू चाय भंडार INFORMAL हो गया। नो, पप्पू चाय भंडार भी FORMAL है। कितने बजे दुकान खुलेगी, क्या चाय का रेट होगा, कितनी क्वांटिटी चाय देनी है, सब कुछ FORMAL है। समझना क्या? बट एम्प्लॉइज का आपस का जो बिहेवियर होगा that will become informal children. Done all? लिख लिया? अनुष्का जी समझ गई, क्रिश कोई क्वेरी, प्रियंका जी, प्रियंका जी, संचिता जी कोई query?
Yes, sir. No, sir.
Copy quickly.
No, Sir.
सो ये बात सबको समझ में आ गई? ये बात सबको समझ में आ गई? चलिए, अथॉरिटी आपको FORMAL में मिलेगी, INFORMAL में प्रैक्टिकली कोई अथॉरिटी नहीं होती है चिल्ड्रन। सो रूल्स, ड्यूटीज, ये रूल की जगह रोल लिख दीजिए children, it is not rules basically. And responsibilities are clearly defined. Rule भी लिख सकते हैं, खैर चलेगा, कोई प्रॉब्लम की नहीं, बात नहीं है। तो they are clearly defined and written. सबको किसको क्या काम करना है, हर ऑफिस का अपना एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है। अगर आप कैशियर की जॉब पे गए तो आपका क्या-क्या काम होगा, आप अकाउंटेंट के जॉब पे गए तो आपका क्या-क्या काम होगा, आप रिसेप्शन ऑफिस में बैठे हैं तो आपका क्या काम होगा, आप मैनेजिंग डायरेक्टर हैं तो आपका क्या काम होगा, आप मैनेजर हैं तो आपका क्या काम होगा। It is all clearly defined. आपकी जिम्मेदारी क्या है सब लिखा है children. It is formal. But in somebody's absence you fulfilled his or her duty. In your absence somebody did the things which you were supposed to do children, which were not defined or practically written. This is called as what children? Informal organization. Is that clear? मान लीजिए स्कूल में कोई लेटर्स से COMMERCE का टीचर है, उसका सब्स्टिट्यूशन अरेंजमेंट लग गया किसी दिन साइंस की क्लास में, टीचर बीइंग एब्सेंट, तो ये सब्स्टिट्यूशन लगना is a rule, it is formal. और जब साइंस की क्लास में COMMERCE का टीचर पूछा, एक बच्चे ने टीचर से पूछ लिया, भाई ये शेयर का मतलब क्या होता है सर, हमको समझ में नहीं आता। तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में तो शेयर पढ़ाया नहीं जाता। तो टीचर ने कहा चलो इस बच्चे को शेयर के बारे में कुछ बता देते हैं, बट वो उनको रेगुलरली पढ़ाते नहीं थे फिजिक्स केमिस्ट्री, तो it is called as informal query being resolved. समझ में आ गया? मान लीजिए एक फिजिक्स के टीचर ए सेक्शन में पढ़ाते हैं, बी सेक्शन वाले फिजिक्स के टीचर एब्सेंट थे, उनका अरेंजमेंट लग गया, तो उन्होंने बी सेक्शन में जाके पढ़ा दिया, but he was not suppose to do that, but वो खाली बैठे थे, सोचा पढ़ाई दे बच्चों को, तो सब्स्टिट्यूशन लगाना इज FORMAL और वहाँ जाके अपनी स्वीट विल से पढ़ा देना is what children, INFORMAL. बातें समझ में आ गई या नहीं आई? Clearly understood? Clearly understood? आपने स्विमिंग क्लास ज्वाइन कर ली, एक पर्टिकुलर बैच है, उसी टाइम आपको जाना है, तो it is formal, it is formal. But आप दो घंटा एक्स्ट्रा नहा लिए उस दिन पूल में, फेविक्विक लगा के चिपक गए, पूल के अंदर ही रह गए, it is what? INFORMAL. Movie theatre में आधा घंटा लेट पहुँचे बट अपनी सीट पे बैठे, इट इज FORMAL. अब आपकी स्टार्टिंग के आधे घंटे की मूवी छूट गई, आपने कहा इसको दूसरे शो में कवर करेंगे, आप सीट के नीचे घुस के छुप गए। जब मूवी स्टार्ट हुई आपने मूवी आधे घंटे की देखी, फिर बाहर निकले, तो इट इज व्हाट? INFORMAL. समझ गए? समझ गए भाई? Nature, formal organization is very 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 rigid, predictable, कौन क्या काम करेगा, and stable, but flexibility will be seen where children, only in informal organization. तो सब्जी वाला कभी दस मिनट पहले आता है मोहल्ले में, कभी दस मिनट बाद में आता है, तो इट इज INFORMAL.
Is that clear? But आएगा around morning hour seven to nine के बीच में ही, that is fixed. तो ये क्या हो गया? FORMAL हो गया। Is that clear? सब्जी वाला कह रहा है जैसे चाहे वैसे पैसा दे दीजिए, मन हो तो कल दीजिए परसों दीजिए, तो it is INFORMAL। वो कह रहा है नहीं, मैं मोदी जी के सपने को साकार करूँगा, डिजिटल इंडिया को, और सिर्फ यूपीआई से ही पैसा लूँगा, कैश लूँगा ही नहीं। It is FORMAL basically. Okay, तो जहाँ पे रूल्स की रिजिडिटी हो वो FORMAL, जहाँ फ्लेक्सिबिलिटी हो वो INFORMAL। Where it is known आप क्या करेंगे, it is predictable FORMAL। Where you can work for somebody else, somebody else can perform your work, तो it is INFORMAL children. Stability है रूल्स के हिसाब से जो बोला गया आप वही करेंगे, it is FORMAL। आप कुछ भी कर सकते हैं ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को अचीव करने के लिए, तो it is INFORMAL। समझ में आ गया? तो पुलिसमैन को अकल लगानी है चोर को पकड़ने में, ये FORMAL हो गया। बट अकल कैसे लगानी है, इंटेलिजेंस कैसे यूज करना है, ये कोई नहीं बताएगा, तो it is INFORMAL। समझ में आ गया? तो how a death sentence is to be announced in the court of law, ये जज साहब को सिखाया गया है, तो ये क्या हो गया? FORMAL। समझ में आ गया? बट केस को सुनकर, अपने विवेक को लगाकर, सुमोटो लगाकर, अपनी अकल के अनुसार उन्होंने सही जवाब देना है, ये उनको कोई नहीं बताएगा, ये खुद सोचेंगे वो, तो it is INFORMAL। समझ में आ गई बच्चों बात? कौन किसके ऊपर डिपेंडेंट होगा? FORMAL INFORMAL पे बच्चों या INFORMAL FORMAL पे? INFORMAL FORMAL पे। जब ORGANISATION ही नहीं होगा, लोगों की गैदरिंग ही नहीं होगी, क्या इनफॉर्मेलिटी हो पाएगी? हो पाएगी? नहीं हो पाएगी। समझ में आ गई बात? तो हर दिन हनुमान मंदिर में पूजा पाठ होती है, but Tuesday is an auspicious day. हर दिन दरगाह पे चादर चढ़ती है, but Friday is an auspicious day. हर दिन चर्च में मास होता है, but Sunday is an auspicious day. कुछ ऐसे बना दिए गए हैं चिल्ड्रन, तो it is FORMAL। But आप पूजा पाठ जब चाहे तब कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है, it is INFORMAL। But constitution में राइट टू प्रैक्टिस रिलीजन है, तो ये क्या हो गया? FORMAL। Is that clear? But क्या जरूरी है सुबह आठ से सवा आठ के बीच में मुहूर्त अभी पूजा करेंगे आप? अरे जब नींद खुले, दिन में डेढ़ बजे सो के उठे, नहा धो के ढाई बजे पूजा कर लो, ऐसी क्या बात है? It is INFORMAL। समझ में आ गई ये बात? कुछ लोग नहाते हैं और एक टीका लगा लेते हैं, ये साबित करने के लिए कि वो धर्म में बड़ा विश्वास रखते हैं, वो एक नंबर के ढोंगी होते हैं बच्चों। Is that clear? Is that clear? और सोचते हैं मंगलवार को ही लगाया हुआ टीका काफी काम आएगा। ये कहीं धर्म ग्रंथों में लिखा है, भगवत गीता, कुरान, बाइबल में लिखा है कि आप इसी दिन टीका लगाएँगे, इसी दिन पूजा पाठ करेंगे, भगवान को याद करेंगे। अरे भैया तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटा कभी भी याद कर लो। एक बार एक डॉक्टर ने एक पेशेंट से बोला, भाई तुम्हारा आखिरी वक्त आ गया, भगवान को याद कर लो। तो डॉक्टर का ये बोलना क्या होगा? पेशेंट क्या कह रहा है, अरे आप क्या याद कर लें, अब तो थोड़ी देर मुलाकात हो ही जाएगी।
तो it is formal. समझ में आ गया? जाएँगे तो भगवान से ही मुलाकात होगी। फिर वो सो कॉल्ड हमारी हरकतों के हिसाब से, हमारे कर्मों के हिसाब से हमारा लेजर अकाउंट बैलेंस करेंगे। डेबिट बैलेंस आया तो स्वर्ग मिलेगा, क्रेडिट बैलेंस आया तो नर्क मिलेगा। Is that clear? और अगर सारा लेन देन क्लियर था, हिसाब किताब डेबिट क्लियर था, नील बैलेंस आ गया, तो अगला री इनकारनेशन जो योनि मिलेगी जन्म की, वो फिर से मानव जन्म की मिल जाएगी। फिर से मैं टीचर और आप स्टूडेंट, फिर मैं पढ़ाऊँगा, आप परेशान होंगे। तो that is formal basically. समझ गए इस बात को? समझ गए इस बात को? तो अभी बकरीद का फेस्टिवल आने वाला है, कुछ लोग आपको इनवाइट करेंगे, आप उनके घर जाइएगा। It is formal. सुनते सुनते मोहल्ले में पहुँच गए, यहाँ पे बिरयानी बनी, चलो यहीं मुँह मार ले, बुलाया नहीं गया था आपको वहाँ पे। It is informal. समझ में आ गई बात? नहीं समझ में आई बात? समझ गए पक्का? चलिए, वो जो होता है ना हथियार जिससे कुर्बानी दी जाती है, उससे अगर आपने गर्दन काटी बकरे की तो it is और आपने इतना डरा दिया बकरे को, डीमोटिवेट कर दिया, बेचारा हार्ट अटैक से मर गया, तो ये क्या था? इनफॉर्मल। समझ में आ गया? चलिए, वॉयलेशन। अगर FORMAL ORGANIZATION में आप रूल्स एंड रेगुलेशंस को वॉयलेट करते हैं तो you will be facing some penal charges. यहाँ पे अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ही डिक्टेट नहीं हो पाएगी, हम चुन ही नहीं पाएँगे, पहचान ही नहीं पाएँगे उस पर्सन को गलती किसने की है। That's why penalty impose करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। समझ में आ गया? तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, why there is no penalty for violation in case of informal organization? Sir it's a difference, लिखा हुआ है किताब में ऐसा। No, because we cannot जज the authority and responsibility, we cannot make the person accountable that who was responsible for the said thing basically. Copy fast चलो, समझ में आ गया? तो FORMAL में रूल वायलेट हुआ तो पेनल्टी है, बट इनफॉर्मल में कोई भी पेनल्टी नहीं है। तो पुलिस ऑफिसर को बोला गया है कि आपको मुजरिम को पकड़ के लाना है, बट एक पुलिस वाला थोड़ा चुलबुल पांडे टाइप था, सबके एनकाउंटर में इंटरेस्टेड रहता था। बोला नहीं कि एनकाउंटर करना, बट वो उसी में इंटरेस्टेड रहता था। तो एनकाउंटर करना क्या होगा? इनफॉर्मल। और एनकाउंटर में बोला जाता है कि आप पैर पे गोली मारें, आपको यहाँ बीच में सेंटर हेड फोर हेड पे गोली मारने की जरूरत नहीं है। पुलिस वाला कह रहा है फिर इनको पैर में गोली मारेंगे, फिर इनका इलाज कराने ले जाना पड़ेगा, फिर इनको झेलना पड़ेगा, सीधे निपटा दो, काम खत्म। तो what he did? Informal. समझ में आ गई बात? बिहेवियर, FORMAL का बिहेवियर कौन एनफोर्स करेगा चिल्ड्रन? मैनेजमेंट। और इनफॉर्मल का बिहेवियर अपना अपना भैया समझ लो। तो कोविड वैक्सीन लोगों को लगी, सबको लगनी है, ये कहीं कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है, बट गवर्नमेंट ने रूल बनाया है, हर जगह कैंप वगैरह लगवाया जाएगा, आप सरकारी हॉस्पिटल में भी जा सकते हैं और उसके बाद आपकी नोटिंग होगी, प्रॉपर रिकॉर्ड्स मेंटेन होंगे। It is what children? Informal. But अगर भीड़ बहुत ज्यादा है तो आपका कार्ड बन जाएगा, पोर्टल में अपलोड हो जाएगा, दो दिन बाद में आके इंजेक्शन लगवा लीजिएगा। हिंदुस्तान में जुगाड़ भी बहुत चला, तो it is what children?
informal, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइंस थी अगर वैक्सीनेटेड नहीं है तो एयर ट्रैवल या कुछ ट्रैवल रेस्ट्रिक्टेड थे चिल्ड्रन। अब काफी लोग डर रहे हैं कि अगर वैक्सीन लगवाई तो कहीं निपट ना जाए, कुछ हो ना जाए, तो उन्होंने जुगाड़ पानी से फर्जी कार्ड तो बनवा लिया बट दवाई वैक्सीन लगवाई ही नहीं, तो कार्ड बन गया, they are vaccinated in the eyes of law, it is formal, but vaccine लगी ही नहीं या काफी दिन के बाद लगवाई तो इट इज इनफॉर्मल। समझ में आ गई बात? Quick quick quick. And the last children, leadership आपको कहाँ पे नजर आएगी? FORMAL में। और नेतागिरी कहाँ नजर आएगी? इनफॉर्मल में। सबको बात समझ में आ गई? तो मोदी जी ने फोन किया मेरे को कि सर प्राइम मिनिस्टर के लिए इस बार क्या आप अग्री हैं? मैंने कहा नहीं मेरे पास टाइम नहीं है, आप बन जाइए। दूसरी पार्टी वालों ने बोला भाई सपोर्ट हम कर रहे हैं, अगर हम सपोर्ट ना करें तो प्राइम मिनिस्टर तो बनेंगे नहीं। तो अमित शाह जी ने शायद बोला होगा अरे इनकी उम्र हो गई है seventy two, seventy three, seventy five तक ही एक पर्सन प्राइम मिनिस्टर इंडिया में बन सकता है, दो साल इनको रहने दो, दो साल नीतीश जी बन जाएँगे और एक साल चंद्रबाबू नायडू जी बन जाएँगे। तो ये जो जुगाड़ पानी आपस की सेटिंग है इट इज इनफॉर्मल, बट मैं शपथ लेता हूँ वगैरह वगैरह, it is what children FORMAL। समझ में आ गया? तो जो सुपीरियर सबॉर्डिनेट रिलेशनशिप है, यूनिटी ऑफ कमांड है, सब कहाँ चलता है? FORMAL में। बट सबॉर्डिनेट कह रहा है एक एक्स बॉस को आप इंस्ट्रक्शन दो आपका भी काम करूँगा, वाई से बोला आप इंस्ट्रक्शन दो आपको भी काम करूँगा, जेड से बोला आप इंस्ट्रक्शन दो आपको भी काम करूँगा। तो ये ऑब्वियस सी बात है, यूनिटी ऑफ कमांड तो नहीं है चल रहा है, बट काम सबका हो जा रहा है, तो it is informal. Is that clear? तो when a subordinate is getting instruction from one head, one superior, follow up of unity of command चल रहा है, तो it is formal. But when he is getting instruction from multiple superior children, may or may not be able to do the work, वो बात की बात है, तो आप इसे क्या बोलेंगे? Non follow up of unity of command and it is informal. तो यूनिटी ऑफ कमांड लागू होगा FORMAL में, बट इनफॉर्मल में लागू नहीं हो सकता। Is that clear? जो फैक्ट्री में किसी के लिए ढेर सारे वर्कर्स के लिए बहुत अच्छी तरीके से एम्प्लॉयर से नेगोशिएट कर रहा है, हमने उसी को अपना लीडर चुन लिया। लाडला एक मूवी आई थी अनिल कपूर जी की, देखी होगी आपने, जिसमें श्रीदेवी जी भी थी और अनिल कपूर जी सारे एम्प्लॉयज की भले की बात करते हैं, तो उनको ट्रेड यूनियन का लीडर मान लेते हैं सब लोग। It is what informal. But अगर इलेक्शन हो और जो इलेक्शन में विन करेगा वो ट्रेड यूनियन का लीडर होगा, देन इट इज FORMAL। समझ में आया कि नहीं आया? दूर के कोई रिश्तेदार थे, उनकी बेटी से आपकी भैया का रिश्ता फिक्स हो गया, तो it is what formal. But अगर मैट्रिमोनियल साइट पे फोटो गई, पंडित जी को फोटो दिखाई गई, वो रिश्ता लेके आए, इट इज FORMAL। समझ गए इस बात को बच्चों? का तो इसी के साथ हमारे डिफरेंसेस होते हैं और इनफॉर्मल ORGANISATION होता है समाप्त बच्चों।